Delhi metro के कई वीडियो वायरल हो चुके हैं, जिसको लेकर Delhi Metro रेल कॉरपोरेशन सवालों के घेरे में आ चुकी है। इतने मामले सामने आने के बाद अब लोग बस यही कह रहे हैं कि आखिर ऐसा क्या है जो Delhi Metro में ना हुआ हो। कभी नाच गाना तो कभी लड़ाई झगड़ा। अब जो वीडियो वायरल हुआ है उसमें एक शख्स भीख मांगता हुआ दिखाई दे रहा है, जिस पर यूजर्स लगातार कमेंट कर रहे हैं। अक्सर ऐसे सीन भारतीय रेलवे में देखने को मिलते हैं। दरअसल metro की ये घटना पहली बार नहीं है, पहले भी ऐसे हो चुका है। इस बार इस वीडियो में एक विकलांग बुजुर्ग Delhi Metro में भीख मांगता हुआ नजर आ रहा है। metro में कुछ लोग खड़े हैं तो कुछ लोग बैठे हैं। ये बुजुर्ग हर किसी के पास जाकर पैसे मांगता है। इस वीडियो के वायरल होने के बाद DMRC ने ट्वीट कर पूछा कि कृपया कोच नंबर बताएं जो कि ट्रेन के अंदर और कोच के बाहर भी लिखा होता है। हालांकि उसके बाद DMRC ने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। Delhi Metro से इस तरह के वीडियो वायरल होने के बाद यूजर्स लगातार कमेंट करके फिरकी ले रहे हैं। एक यूजर ने कमेंट किया, अब आप metro में कमा भी सकते हैं। वहीं एक और यूजर ने इसे स्टार्टअप बताया। बीते दिनों Delhi Metro में लड़कियों के पोल डांस करने वाला वीडियो भी खूब वायरल हुआ था, जिस पर लोगों ने आपत्ति जताई थी। इसके अलावा एक लड़की के स्ट्रेटनर से बाल सीधे करने वाला वीडियो भी तेजी से वायरल हुआ था, जिसे लेकर खूब बवाल भी हुआ था। बता दें कि ऐसे वीडियो पर DMRC ने भी आपत्तियां जताई हैं।